अगर आपको मश् Burpki बनानी तोड़ी मुश्किल लगती है मेथी भाली mathematician है बहुत देख से हुआ है लेकिन उसके लिए ट्रिक करेता जिस से हम अपनी रोटी हे बहुत य। नरम ना बनके रैडी हो winter तो आपनी रोटी bete मेथी उगाई है बहुत ही अच्छी हो चुकी है तो उसको तोड़ने की वीजियो में शेयर कर रही हूं इस तरह से मेथी को उपर से तोड़ लेना है कि एक डाली हमने मेथी की तोड़ लेनी है कि एक एक डाली है कि इस तरह से मैंने मेथी हैं काफी सारी तोड़ ली है थोड़ी सी और भी तोड़ूंगी अब हम मेथी को कट करेंगे मेथी की रोटी बनाने के लिए सबसे हैं पहले हमने मकी का आठा ले लेना है इसको मैंने छान लिया है साथ ही हम डालेंगे दो तीन हरे में चकटी हुई तेस्ट के कोड़ी हाँ डाल सकते हो यंकि आठे में ही सबकुछ सबसे पहले हम मिक्स करेंगे एक चमच हमने जो अद्रक होता है उसको पीस लिया है उसका पेस्ट ले लिया है एक चमच नमक लेंगे गरम मसाला रैट चिली फ्लेक्स इसको सबसे पहले हमने मिक्स कर लेना है हमने मेथी कट करके रखी है वह सारी की सारी डाल देंगे खूब सारी मेथी है इसे की जो टेस्ट हमें आने वाला है तो मेथी में कोई कंजूस ही ने करेंगे इसको अच्छी तरह से हमने पहले मिक्स कर लेना है एक तरफ मैंने गरम पानी होने के लिए रखती है क्योंकि गरम पानी से ही मक्की की जो रोपी है वह सौफ्ट बनती है तो इस तरह से यह मिक्स हो चुका है अब यह तेज गरम पानी आप दे सकते हो तो तेज गरम पानी ह इसमें थोड़ा थोड़ा करके डाल देना है बिल्कुल थोड़ा थोड़ा डालेंगे इसको मिक्स करेंगे इसको मैंने पॉली थिन करें जो रिफाइंड का पैकट होता है उसको मैंने गोल शेप में कट कर लिया है इसकी हेल्प से हम रोड़ी बनाएंगे क्योंकि यह थोड़ी सी ट्रिक्की होती है इसको इसे रखेंगे हमने सिर्फ लोई को रखना है और इसको गुमाते जाने आप नीचे कपड़ा भी बिचा सकते हो उसके ओपड़ी अच्छी तरह से गुम जाता है बल्कुर अच्छी तरह से आप इसको मर्जे घुमाएंगे तो तवा गरम हो चुका है मिस्स रोटी को इसी तरह से उठा लेंगे बिल्कुर असानी से जी निकलाएगी और तवे पर डाल देंगे तो जब तक दूसरी रोटी हमारी ये पकर ही है नेक्स पेड़े को भी हमने रोटी की शेप दे देनी है क्योंकि थोड़ा से टाइम जादा लगता है मकी की रोटी को एक तरफ सीखेगी दूसरी तरफ सीखेगी तो जब तक हम दूसरी रोटी है वो भी बना कर रैली कर लें तो पर्फेक्ट रूटी है आप बनाके राड़ी कर सकते हुआ तो इसको तलग लेंगे इस तरह से उआ उआ कर सकते हुआ तो रूटी है तो नूटी है पिलेगा दूटी है तो रूटी है तो अब इसको मक्खन के साथ हमें सब करना है तो बिल्कुल हमारी रोटी है वो बनके रैडी हो चुकी है दूसरी रोटी उनने डाल दी है बहुत ही यम्मी सी रोटी है जो बनके रैडी हो चुकी है आप देख सकते हो बहुत सौफ्ट बहुत ही क्रिस्पी रोटी हमारी बनके रैडी हो चुकी है आप इसको दही के साथ मक क्व तरह को सब कर सकते हो तो अगर आपको यह हैफुल लगी हो या फिर अच्क ऐसी लगी हो तो प्रीज अपने फ्रेंट्स के साथ Share कर देजिया चैनल को कर दीजिस सब्सक्राइब मिलते हो अके साथ एक नहीं वीडियो के साथ नहीं leuke केcción गू और रटाथrowsव